नमस्कार, मैं स्तुति शुक्ला, कृषि न्यूज में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की कृषि से जुड़ी सबसे बड़ी खबरों पर। हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मुख्य प्रवक्ता बजरंग गर्ग ने कांग्रेस प्रतिनिधियों से बातचीत करने के बाद कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 3 कृषि कानून को वापस लेने की घोषणा किसान, आड़ली व मजदूरों के तप, बलिदान व संघर्ष की जीत है। साथ ही कहा कि जो किसानों ने अपनी जान की कुर्बानी दी है उनके परिवार को सरकार ज्यादा से ज्यादा मुआवजा दे और परिवार के एक सदस्य को नौकरी दी जाए। महाराष्ट्र में बदलते मौसम ने कृषि फसल को प्रभावित किया है, तो वहीं मत्स्य पालन व्यवसाय पर किसका असर देखने को मिल रहा है। आपको बता दें, बढ़ती ठंड और बेमौसम बारिश की वजह से पुणे के इंदापुर कृषि मंडी समिति में मछली बाजार में गिरावट आई है। साथ ही दूसरी और मछली के दामों में भी इजाफा हुआ है। दरअसल पर्यावरण मछली पकड़ने के लिए मुश्किलें पैदा कर रहा है, तो वहीं यही हाल रहा तो मछली की कीमतों में और तेजी आने की उम्मीद जताई जा रही है। भारत में राजनीतिक मोड़ पर आपसी मुकाबला जारी है, तो वहीं दूसरी ओर मध्य प्रदेश में राशन आपकी ग्राम योजना की शुरुआत की गई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 16 नवंबर को योजना के पहले चरण के लिए वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना कर दिया है। तो वहीं सीएम ने इस अवसर पर कहा, इस योजना के तहत राज्य के 89 आदिवासी बहुत प्रखंडों को कवर किया जाएगा। खेतों में पड़ी पराली को लेकर परेशान है तो आपके लिए एक अच्छी खबर है। दरअसल आधा किलो गुड़ और 2 लीटर मट्ठे का प्रयोग करके आप 1 एकड़ खेती की पराली को खाद बना सकते हैं। आपको बता दें कि इसके प्रयोग की वैज्ञानिक विधि और इसके साथ मिलाए जाने वाले हेलो CRD फॉर्मूले को केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान केंद्र के लखनऊ स्थित क्षेत्रीय कार्यालय की ओर से गुरुवार को जारी किया गया। तो वहीं हेलो सीआरडो नाम से तैयार किए गए फॉर्मूले ने न केवल किसानों की पराली जलाने की मजबूरी को कम किया, बल्कि जमीन को भी उपजाऊ बनाएगा। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने कृषि कानून को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फैसले का स्वागत किया। साथ ही उन्होंने कानून वापस लेने के पीएम मोदी के फैसले की सराहना करते हुए कहा कि जरूरत पड़ी तो दोबारा कानून बन सकता है। इससे पहले उत्तर प्रदेश के उन्नाव के भाजपा सांसद साक्षी महाराज ने भी कहा कि कानून बनते हैं, बिगड़ते हैं और फिर वापस आ जाते हैं। बंगाल सरकार की ओर से किसानों के लिए कृषक बंधु योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत इस रबी सीजन में 76 लाख किसानों को इसका लाभ दिया जाएगा। दरअसल इस योजना के तहत किसानों के खेतों में 2500 करोड़ रुपए की राशि बंगाल सरकार की ओर से ट्रांसफर की जाएगी। आपको बता दें, इसको लेकर बंगाल की ममता बनर्जी सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है। साथ ही राज्य सरकार की ओर से प्रदेश के 76 लाख किसानों को दी जाने वाली ये राशि पीएम किसान सम्मान निधि योजना में दी जाने वाली राशि से अलग होगी। विश्व मत्स्य दिवस के अवसर पर वर्ल्ड फिशरीज डे पर krishi jagran ने एक वेबिनार का आयोजन किया। Krishi Jagran हमेशा किसानों को कृषि और विभिन्न संबद्ध सेवाओं में नवीनतम रुझानों से अवगत कराने के लिए सक्रिय रूप से काम करता आ रहा है। अगले 24 घंटों के दौरान रायलसीमा, कर्नाटक के कुछ हिस्सों और तमिलनाडु के अलग अलग हिस्सों में मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। तो वहीं ओडिशा, लक्षद्वीप, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों और गुजरात के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश होने के आसार हैं। इसी तरीके की अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए krishi jagran के साथ। धन्यवाद।